नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के वीडियो में आज हम वर्ग पहली संख्या 10 को हल करने वाले हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो हम इस वर्ग पहली को सबसे पहले हम बाय से दाय हल करेंगे उसके बाद फिर उपर से नीचे तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं बाय से दाय नमबर एक गजबांग, दाब, दबाओ, रोक इसको क्या बोलेंगे? अभी हम इसको छोड़ रहे हैं उसके बाद फिर हम चार नमबर पर आएंगे कस्ट, परेशानी कस्ट, परेशानी इसको भी हम छोड़ रहे हैं फिर उसके बाद साथ नमबर पर आएंगे बाय से दाय साथ नमबर गडवर, घपला, हेरा, फेरी चार अक्षर का होना चाहिए गडबड, घपला, हेरा फेरी तो यह हो जाएगा गोल माल गोल माल हेरा फेरी साथ नमबर बाहे सिदाएं फिर बाहे सिदाएं पर साथ नमबर के बाद नव नमबर म्रत्यों के देपता बाहे सिदाएं तो नव नमबर बाहे सिदाएं यह हो जाएगा यम ठीक है अब नव के बाद बाएं सिदाएं यहां पर ग्यारा नंबर दिया हुआ है तो ग्यारा नंबर भर्माना, धोखा देना, बहलाना यह हो जाएगा बहकाना, भर्माना, धोखा देना, बहलाना यह हो जाएगा बहकाना बहकाना फिर बाए सिदाएं 11 के बाद यहां पर दिया हुआ है 12 नमबर अज अज को हम बोलेंगे बकरा बाए सिदाएं 12 के बाद 14 नमबर हमेशा सरवदा हो जाएगा सदा हमेशा सरवदा सदा फिर बाए सिदाएं 14 के बाद 15 नमबर 6 रहित यह हो जाएगा अजर फिर बाए सिदाएं 15 के बाद 17 नमबर प्रात है सवेरा इसको भी अभी हम छोड़ रहे हैं फिर 17 के बाद 18 नमबर परदा आवरण गोगट यह हो जाएगा पट बाए सिदाएं 18 नमबर के बाद 19 नमबर निशित अनुचित 19 नमबर बाए सिदाएं निशित अनुचित हो जाएगा हराम निशित अनुचित हराम यह हो जाएगा हराम 19 नमबर भी कम्टिट हो चुका है आपको भी अगर पता है तो आप भी कमेंट बॉक्स में हमें बताईए जैसे हम 22 नमबर पर आ चुके हैं निशित अनुचित इसको आप कमेंट में बता सकते हैं कि इसका हल यह होगा फिर 22 नमबर 19 के बाद 20 नमबर साधन सहुलियत आराम यह हो जाएगा सुविधा 23 नमबर नहीं 20 नमबर 22 नमबर साधन सहुलियत आराम हो जाएगा सुविधा यह हो जाएगा सुविधा 20 के बाद फिर दिया हुआ है 21 नमबर भै डर आसंका यह हो जाएगा खत्रा 22 नमबर भै डर आसंका खत्रा भै डर आसंका को हम खत्रा बोल सकते हैं फिर 21 के बाद 23 नमबर रुकावट अबरोध बाधा रुकावट अबरोध दोक्षर कहोना चाहिए तो यह हो जाएगा बाधा रुकावट अबरोध बाधा फिर 23 के बाद 24 नमबर उदाहरण द्रिश्टांत उदाहरण द्रिश्टांत यह हो जाएगा नजीर फिर 24 के बाद 26 नमबर कपड़े कागच के छोटे छोटे टुकड़े कपड़े या कागच के छोटे छोटे टुकड़े को हम क्या बोल सकते हैं? चारक्षर का होना चाहिए तो यह हो जाएगा कतरन फिर लास्ट नमबर 22 नमबर सिक्षा तालीम इसको भी अभी हम छोड़ रहे हैं तो इस वीडियो का आधा पार्ट पूरा हो चुका है बाए सिदाए अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो बिल्कु लाइक भी करते रहें, कमेंट भी करते रहें और सेयर भी कर सकते हैं अब हम बाए सिदाए पूरा हल कर चुके हैं अब हम उपर से नीचे हल करेंगे तो उपर से नीचे नमबर एक गमचा गो है तो यह हो जाएगा अगोचा फिर उपर से नीचे नमबर दो खांदान हो जाएगा कुल फिर उपर से नीचे तीन नमबर दो के बाद तीन नमबर मोम बत्ती ये हो जाएगा शमा तो एक नमबर आप देख लेते हैं क्या होगा बाइस दाएं गजवांक दाप दबाव रोब ये हो जाएगा अंकुस ठीक है तो अभी हम उपर से नीचे एक भी हल कर चुके हैं दो तीन नमबर अब हम आते हैं पांच नमबर डाकिया चार अक्षर का होना चाहिए डाकिया इसको हम क्या बोलेंगे का है डाकिया को क्या बोलेंगे अभी हम इसको छोड़ रहे हैं फिर पांच के बाद छे नंबर निश्चित निर्नीत यह हो जाएगा यह है तो यह हो जाएगा तै निश्चित निर्नीत तै अब हम उसके बाद छे नंबर के बाद आठ नंबर पर आ चुके है जूट बोलने वाला यह तो आटमेटिक अपने आप ही है लबरा निखा हुआ है फिर उसके बाद आठ के बाद दस नमबर उपर से नीचे आनंद दायक स्वादिष्ट बढ़िया मजेदार आनंद दायक स्वादिष्ट बढ़िया दस नमबर उपर से नीचे हो जाएगा मजेदार फिर उसके बाद तस नमबर के बाद बारा नमबर आये ब्याये का पुर्वा नुवान लेखा जो खा बजट अपने आफी है यहाँ पर बारा के बाद हम तेरे नमबर पर आ चुके हैं हस्त सुल्क उपर से नीचे तेरे नमबर कर अपने आफी आ गया है यहाँ पर चौदा नमबर राजी रजामंद चौदा नमबर उपर से नीचे सा औरता दिया हुआ है ति यह हो जाएगा सहमत राजी रजामंद सहमत फिर उसके बाद चौदा नमबर के बाद पंद्रा नमबर अजिर्ण बदहज्मी अजिर्ण बदहज्मी पंद्रा नमबर उपर से नीचे आ पादिया हुआ है ते यह हो जाएगा अपच्च अजिर्ण बदहज्मी हो जाएगा अपच्च पंद्रा के बाद 16 नमबर कर लगाना कराधान 16 नमबर उपर से नीचे कराधान 16 के बाद 19 नमबर उपर से नीचे हवन कुंड हवन कुंड नहीं हवन सामगरी हवी ये भी अपने आप ही आ गया अब 19 के बाद 20 नमबर उन्यन परिमार्जन परिस्कार 19 नमबर उपर से नीचे उन्यन परिमार्जन बहिस्कार इसको भी अभी हम छोड़ रहे हैं बीस नमबर यह तो अपने आप ही आ गया सुधार फिर बीस के बाद हम आ चुके हैं 21 नमबर पत्थर की कुंडी खरल इसे बोलते हैं पत्थर की कुंडी को खरल उसके बाद 21 के बाद 22 नमबर खादि समगरी यह हो जाएगा राशन खादि समगरी राशन 21 के बाद 22 नमबर भी हो चुका है 22 के बाद 23 नमबर चरचा चरचा का हो गया बात अपने आफिया आ चुका है बीजए 25 नमबर उपर से नीचे बीजए यह हो जाएगा जीत तो यहाँ से हम एक बार उपर से नीचे पूरा कर चुके है और बाएं से दाएं कर चुके हैं और हम ये सबसे आसान तरीका है, बर्ज पहली हल करने का अब जो बचे हुए हैं, हम उनको हल करेंगे तो बचा हुआ कौन सा है, ये 27 नमबर बचा हुआ है तो सिक्षा तालीम तलकीन हो जाएगा ये तलकीन बहुत ही प्यारा सब्द है ये और ये भी हो चुका है अब हम आ चुके हैं चार नंबर पर बाए से दाएं तो बाए से दाएं यहाँ पर बाए से दाएं जाएंगे उसके बाद चार नंबर कस्ट परिशानी जहमत कस्ट पर बाएं सिदाएं यहां पर आएंगे उसके बाद हम सत्रा नंबर पर आएंगे सत्रा नंबर प्राता है सवेरा हो जाएगा सहर प्राता है सवेरा सहर अब एक लास्ट बचा हुआ है पांच नंबर उपर से नीचे उपर से नीचे पांच नंबर डाकिया डाकिया को हम बोलेंग हम हरकारा बोलेंगे और दूसरा सिक्षा तालीम जिसे हम तलकीन बोलेंगे तो वीडियो अगर आप यहां तक देखे हैं तो आप हमारी लिए बहुत ही special है वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो बिलकुल आप लाइक कर सकते हैं कमेंट कर सकते हैं और सेर भी कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थेंक यू सो मच